तो हेलो गाइस, आपका फिर से स्वागत है मेरे चैनल पे। और आज हम लोग फिर से खेल रहे हैं माइनक्राफ्ट। और अभी हम यहाँ पे अपना एक्सपी फार्म के पास में हूँ और ये एक्सपी फार्म बहुत ही अच्छा है। यहाँ पे देखो आर्मर पहन के भी ये सब जो स्केलेटन सब स्पॉन होते रहते हैं। और मैं आपको दिखाऊंगा कि मैं यहाँ पे काफ़ी देर से हूँ, मेरा लेवल आप देख सकते हैं थर्टी वन हो चुका है। और यहाँ पे हम दो तीन ठो चेस्ट लगाए हूँ और चेस्ट में आप सामान देखोगे तो देखो पहला चेस्ट वो वाला खोलूँगा क्योंकि इसमें उतना अच्छा सामान नहीं है ये वाला। तो इसमें है देखो सारा वो है और इसमें enchantment भी है और इसमें भी enchantment है। अब हम दूसरा वाला चेस्ट खोलूँगा तो इसमें भी बहुत सारा बो है, बहुत सारा बोन है और बहुत सारा आर्मर भी है। और हम अगला जो सबसे अच्छा चेस्ट है उसको खोलता हूँ तो ये है। इसमें देखो भाई मतलब सब कुछ पे enchantment चढ़ाया गया है। और यहाँ पे मेरे पास एक ठो इन्फिनिटी वाला बो भी मिला था, ये रहा इन्फिनिटी वाला बो। तो आज का प्लान मेरा है कि एक ठो अच्छा सा जितना भी बो सब है उसको जोड़ जाड़ के मतलब मैं ओके सामने एक ठो इस, इसको आने नहीं देना भाई, निकल निकल, ये अगर फट गया तो काफ़ी नुकसान हो सकता है। तो यहाँ पे मेरा और ये सामने वो स्पाइडर से भी स्पॉन हो रहे हैं भाई, क्यों क्या दुश्मनी है तुम्हारा, यहाँ से जाओ नहीं, एक बार में तो मर जाती है। और मेरा स्वॉर्ड का हेल्थ देखिए। तो आज मेरा प्लान यही है कि मैं ये सारा बो को जोड़ दूं, अच्छा से एक ठो नया बो बनाऊं जो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल हो। और मैं यहाँ पे से काम काम का बो सब निकाल लेता हूँ। और यहाँ पे पावर वन और पावर टू का बो सब मेरे को मिला है, तो उसको जोड़ जाड़ के मतलब जोड़ूंगा, पावर फाइव तक शायद से बनती है। तो मैं अभी सारा चीज़ ले चलता हूँ और मुझे काफ़ी सारा लेवल का भी ज़रूरत होगा। इसको मारता हूँ एक तो, ओके यहाँ से हमको भी पड़ती रहती है तो कभी-कभी। आ जाओ भाई। तो देखो ये अपना आर्मर भी गिरा दिया, हेलमेट। तो देखो मेरे पास बहुत सारा चीज़ आ चुका है। तो मैं यहाँ से काम काम का चीज़ लेता हूँ, फिर ऊपर चलते हैं।
तो अभी
मैं ऊपर आ चुका हूँ और मुझे सामने एक चीज़ दिखा है जो आपको दिखाना है। तो ये रहा वो चीज़। अच्छा अभी स्पाइडर तो मेरे पे हमला नहीं करेगी, पर ये चीज़ देखो भाई, एक स्केलेटन एक स्पाइडर के ऊपर बैठा हुआ है। How cool is this. अरे मत आओ मेरे पास, इतना तेज़ी से आ रहा है, मरेगा तुम भाई। ओके अरे ओके, तो ये काफ़ी ज़्यादा कूल था। अरे रुको भाई, हमको लग रही है डैमेज। ओके तो इसको हम ज़रा लेके आता हूँ, मतलब मार देता हूँ इसको। और इसको भी निकल, अरे निकलो यहाँ से भाई तुम भी। तो इन सबको मार दिया हूँ। और अभी हम लोग बनाते हैं बो। तो हम जो जो काम का सारा बो था वो ले आया हूँ। देखो कितना सारा बो लेके आया हूँ, सारा का सारा काम का है। इन लोग को हमको जोड़ना है। तो जोड़ने से पहले मेरे पास एक तो pickaxe है, उसको हमको enchantment कर देना है, इसलिए हम तीस लेवल तक पहुंचा था। तो वो बो हम मतलब वो बो सॉरी बोल रहा हूँ, मेरा pickaxe है उसको खोजता हूँ और देखता हूँ कहाँ पे है डायमंड। ये रहा। ओके तो मैं सारा चेस्ट को खाली करूँ तो निकलो भाई, जो जो फालतू का सारा सामान है उसको हम पहले यहाँ पे निकाल के रख देता हूँ। तो मैंने अभी अपना pickaxe ले लिया है और लेके चलते हैं हमारे enchantment रूम में या फिर enchantment आइलैंड या जो भी बोलो इसको। और ये रहा हम लोग का डीओजी का हाउस, तो इसको छोड़ो और आगे बढ़ो भाई। और यहाँ इसको हम हटा दूंगा भाई, अच्छा नहीं लग रहा है ये वाला, क्या बोलते हैं इसको, शुगर कैन को, ये पूरा इसका ये ख़राब कर दे रहा है। तो यहाँ चलते हैं और देखते हैं एन्चेंट क्या मिल रहा है हम लोग को। तो हम लोग को दिया जा रहा है अनब्रेकिंग, अनब्रेकिंग और फॉर्च्यून थ्री। तो फॉर्च्यून थ्री मैं लूँगा, शायद से फॉर्च्यून थ्री सबसे ऊपर होती है, तो उसको लेते हैं। और इसमें फॉर्च्यून थ्री और एफिशिएंसी फोर डल के आ गई है। और ये इसलिए आया है कि मैं यहाँ पे इतना सारा बुक सेल्फ का यूज़ किया हूँ। आप जितना ज़्यादा बुक सेल्फ का यूज़ करिएगा उतना ज़्यादा आपको enchantment, मतलब एक ही आप चूज़ कीजिएगा पर आपको एक से ज़्यादा enchantment मिलने का चांसेस रहता है। तो अभी हम लोग इसको थोड़ा देखते हैं बो कैसा जोड़ना है। तो मैं पहले पावर बनाऊंगा, तो सबसे पहला बो देखते हैं ये क्या है। ओके, तो इसमें पावर टू है और मेरे पास और भी पावर की बुक है। तो देखो ये रहा एक और पावर का बुक, और इसमें भी पावर है और इसमें भी पावर है, इसमें अनब्रेकिंग है, कुछ काम का नहीं, इसमें भी पावर है। ओके, पंच वन है, पावर टू, एक और पावर का बो। तो ये रहा इन्फिनिटी, तो इसको हम बाद में जोड़ते हैं, पहले पावर बना लेता हूँ। तो इसमें पावर टू है और इसमें पावर टू है। ओके, ऐसे रखो, तो इसमें पावर थ्री हो गई है। और एक और पावर का टू रखते हैं और एक और पावर का टू रखते हैं। ओके, इलेवन चाहिए, ऐसे थ्री चाहिए। तो ऐसे आप देख लीजिए, करिएगा कि किसमें मतलब enchantment कॉस्ट कम या बेसी होते रहता है, तो एक बार चेंज करके देखते रहिएगा। तो इसमें भी पावर थ्री आ गया और इसमें भी पावर थ्री, तो दोनों को हम जोड़ता हूँ इलेवन, दोनों का ये इलेवन लगेगा तो कर लेता हूँ। तो इसमें power four, punch two, unbreaking three और मेरा इन्फिनिटी का वो ये रहा। इसमें फ्लेम भी है, इसमें पंच है, तो और कुछ जोड़ने का नहीं, बस यही दोनों आप जोड़ दूंगा। ओके, फिफ्टीन सेवनटीन, तो इस पे मिल जाएगी हमको unbreaking three, flame, infinity, power four, punch two. Power five सबसे मैक्सिमम होता है, पर पावर टू यही ठीक ही है। और हमको अभी चार लेवल चाहिए भाई। और ये pickaxe तो एकदम ओपी हो चुकी होगी, इसका स्पीड मैं एक बार चेक करना चाहूँगा। अभी हम लोग नेदर को भी एक्सप्लोर करने चलेंगे और इसका स्पीड मैं यहीं पे चेक करता हूँ। तो ओके, ग्रास पे इतना अच्छा सा इसका स्पीड नहीं है। सामने ये टावर है, इस पे जाके देखते हैं, क्योंकि ये कोबल स्टोन का है, pickaxe स्टोन पे ज़्यादा जल्दी माइन करती है। तो देखो भाई, ओ भाई क्रिएटिव में जितना तेज़ी से हम तोड़ता हूँ उतना तेज़ी से ब्लॉक गायब हो रहे हैं।
तो नेदर में क्या हालत होगा, क्योंकि नेदर का जो स्टोन है, नेदर रॉक या क्या बोलते हैं उसको, वो बहुत ही ईजिली टूट जाता है। तो इससे क्या होगा पता ही नहीं। तो अभी चलते हैं और मुझे एक तो स्वॉर्ड भी बनाना है और लेवल चाहिए हमको चार लेवल। तो चार लेवल के लिए यहाँ से हमको शायद से लेवल नहीं मिलता है। और यहाँ पे तीन ठो फिर से आ गया है। देखो तेरह पहले आया था, तीन अभी आया, तो सोलह हो गए हैं। और वो सबको रखो भाई। तो अभी मैं फिर से अपना एक्सपी फार्म में आ चुका था क्योंकि मुझे पंद्रह लेवल चाहिए थे और मैं इसका फॉर्च्यून थ्री का कमाल दिखाना चाहता हूँ। देखो एफिशिएंसी से इतना जल्दी, और मैं पहले दिखा देता हूँ, मेरे पास अभी एक भी कोल नहीं है। तो एक ब्लॉक तोड़ा, ये दूसरा ब्लॉक, ये तीसरा, चार ब्लॉक मैंने तोड़े हैं और चार ब्लॉक में मुझे मिले हैं नौ कोल। तो देखो डबल से भी ज़्यादा यहाँ पे मिलते हैं। अरे ओके ये बंद है, हमको लगा ये क्या है। तो ऐसे करके यहाँ पे बहुत ज़्यादा कोल मिलेगा। इस पे हम अनब्रेकिंग को भी लगाऊंगा और मिले तो मेंडिंग अगर मिलेगा तो हम मेंडिंग भी लगा लूँगा, तो एकदम तबाही बन जाएगा मेरा ये pickaxe. तो यहाँ पे हम ब्लॉक लगा देता हूँ और यहाँ पे भी ब्लॉक लगा देता हूँ। तो चलते हैं ऊपर क्योंकि हम लोग को ये करना है अभी और आगे enchantment. तो अभी मैं ऊपर आ चुका हूँ और सुबह भी हो चुकी है, तो बाहर निकलते हैं और आसपास पहले क्रीपर को देख लेता हूँ कि कोई क्रीपर आसपास है या नहीं है। तो आसपास कोई भी क्रीपर नहीं है। चलते हैं, अपना बो को जोड़ लेता हूँ फिर से। ओके तो हम लोग का बो रहा ये वाला बो और इसमें इन्फिनिटी है, तो फिफ्टीन कॉस्ट ले रहा है, ऐसे सेवनटीन तो करते हैं। अब इसमें unbreaking three, flame, punch, power और इन्फिनिटी इतना सारा आ चुका है। और इसको मैं एक बार चला के देखना चाहूँगा। ओके किस पे ट्राई करें, पावर फोर कितना पावरफुल होगा देखना है हमको। तो आसपास कोई ज़ॉम्बी वॉम्बी, तो आसपास कोई ज़ॉम्बी वॉम्बी नहीं था। सामने एक ठो वंडरिंग ट्रेडर आ गया है, इसको यहीं से टपका देते हैं। ओके उसका लामा को लग गया, जो कि अच्छी बात नहीं है, हमको इसको मारना था। और एक बार में बंदा ख़त्म। ओ भाई जी, एक बार में बंदा ख़त्म। ओके दोनों लीड मेरे को मिल चुका और इन लोग का लामा का कोई ज़रूरत नहीं है हमको, इन लोग को मैं ऐसे ही छोड़ देता हूँ। और यहाँ पे मेरा ये भी बढ़ चुका है, तो अभी हम लोग नेदर में चलेंगे। और इसका हेल्थ बिल्कुल नहीं गया, पता नहीं क्यों। इसको तो हम चलाया भी, शायद से अनब्रेकिंग है इस पर इसीलिए नहीं गया है। और इससे हम लोग कुकी बना सकते हैं इसी बीन से, मैं अभी आपको दिखाऊंगा बना के। तो इसको लेते हैं और फोर्टीन आ गए मेरे पास। और अभी हम चलता हूँ, मतलब नेदर में चलेंगे, उसका भी तैयारी सब कुछ करना पड़ेगा, सारा सामान लेना पड़ेगा। तो इसको हम पहले लगा देता हूँ जल्दी से।
तो मैं अभी सब कुछ से लेके रेडी हो चुका हूँ और अभी हम लोग चलते हैं नेदर में। और नेदर में आज हमको ब्लेज रॉड चाहिए, ब्लेज को मारना पड़ेगा उसके लिए। और ब्लेज रॉड से हम लोग ब्रूइंग स्टैंड बना सकते हैं और ब्रूइंग स्टैंड से हम लोग पोशन बना सकते हैं। और नेदर में सबसे अच्छा पोशन होता है फायर का पोशन, मतलब फायर रेजिस्टेंट पोशन, क्योंकि नेदर में हर जगह लावा और आगी होती है। तो यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं नेदर में और हमको अभी गोल्ड माइन करना है। मैं चेक करना चाहता हूँ कि ये फॉर्च्यून थ्री से गोल्ड कितना मिलेगा। तो नीचे चलते हैं। ओके, तो एक सामने एंडरमैन, एंडरमैन से कोई भी पंगा नहीं लेना हमको कि अरे एक मिनट में भूल गया। ओके, हम गोल्ड पहन के नहीं आया हूँ। ओके छोड़ो उसको, कोई बात नहीं। और मुझे यहाँ का रास्ता भी सही करना है। तो यहाँ हम लोग उतरते हैं और इस पर मैं गिरा तो इस पर चोट नहीं लगता है। तो अभी हम लोग चलते हैं और माइनिंग का तो हम घर मतलब ऑफलाइन आके कर लूँगा। और यहाँ एक तो मैप गिरा हुआ था, एक तो एक्स भी गिरी हुई है और एक तो pickaxe भी गिरी हुई है। तो पिछली बार जब नेदर में आया था तो मैं मर गया था, आपको बोला था हम, तो उसी सारा सामान गिरा हुआ है आसपास में। तो चलते हैं। तो हम लोग अभी फ़िलहाल लेदर में आ चुके हैं और सामने वो अच्छा स्केलेटन नहीं है, मुझे लगा स्केलेटन है, मैं उस पर भी हमला करने जा रहा था। आ, शायद वो गोल्ड नहीं पहना इसलिए मुझे मारेगा। ओके तो नहीं मारेगा। ओके वो रहे वो बंदा जो गोल्ड नाम है, तो उन लोग से हम ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो उन लोग के पास मैं अभी नहीं जाऊंगा क्योंकि हम गोल्ड का कोई भी चीज़ पहन के नहीं आया हूँ। और नीचे ये सोल सॉयल है, इसको हमको एक्चुअली ले जाना है क्योंकि हमको इसका काम है। तो मेरे पास सावल, ओके सावल है एक ठो, तो सवल लेते हैं हम लोग इसके बदले। और सवल से हम लोग जल्दी से इसको मैं इकट्ठा कर लेता हूँ थोड़ा सा, क्योंकि इससे हम लोग ब्लू कैंप फायर बना सकते हैं, तो देखने में थोड़ा सा अच्छा लगता है। तो इसको थोड़ा सा ले लेते हैं। ओके तो हम थोड़ा सा ले चुका हूँ। और सामने और नीचे देखो यहाँ ऐसे ऐसे लावा निकलता रहता है कहीं कहीं पे भी। तो सामने क्या ज़मीन है या फिर यही वाली बायोम है। और सामने मुझे ये क्या बोलते हैं बेसाल्ट का बायोम दिख रहा है। तो अभी हम लोग उधर भी चलेंगे और इधर मैं देखना चाहता हूँ है क्या। तो सामने उधर एक आइलैंड दिख रहा है, तो अभी हम लोग वहाँ पे जाएंगे। तो वहाँ पे जाने के लिए रास्ता बनाना पड़ेगा और मैं ब्लॉक लेके आया हूँ बहुत सारा, तो बनाना स्टार्ट करते यहीं पे से। और मैं सिंगल ही बनाऊँगा, क्राउच होते हैं और आगे बनाते हुए चलते हैं जल्दी जल्दी। तो अभी हम लोग ये ब्रिज बनाते हुए सामने आ चुके हैं और सामने पूरा ओके ये वाली बायोम है। यहाँ पे स्केलेटन सब स्पॉन होते रहते हैं और सामने वो ग्लो स्टोन दिख रहा है। देखो सामने के तो स्केलेटन हमको यहीं पे दिख गया बंदा। तो यहाँ पे थोड़ा सा एक्सप्लोर करते हैं और मुझे रास्ता यहाँ पे एक टावर बना देना चाहिए थोड़ा सा ऊंचा।
ओके तो इससे पता चल जाएगा कि यहाँ पे रास्ता और सामने एक एंडरमैन है तो एंडरमैन की तरफ नहीं देखना है। ओके मैं यहाँ पे बहुत स्लो चल रहा हूँ और ये यहाँ पे का जो लावा पे चलने वाले होते वो भी है। और देखो यहाँ, और ए भाई साहब देखो इतना देर पहले यहाँ पे कोई नहीं था, थोड़ा सा देर पहले यहाँ पे कोई नहीं था, पर अभी पूरा बारात आ चुका है इन लोग का। पर कोई बात नहीं, मेरा बो एकदम ओपी है, एक बार में इन लोग ख़त्म कर देगा। और ये बायोम हमको पर्सनली उतना कुछ खास लगता नहीं है क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे स्केलेटन स्पॉन होते हैं। तो ओके उधर सामने हमको बसाल्ट बायोम दिखता है तो हमको उस साइड जाना है। ओके जाएंगे कैसे, क्योंकि सामने मुंह के सामने इतना सारा स्केलेटन स्पॉन हो रहा है और लावा में गिर गए तो ओ लो, इसका भी कमी था एक ठो घास का। <laughs> एक शॉट में घास खत्म। अरे क्या हो रहा है भाई, मैं इतना यहाँ पर स्लो चल रहा हूँ ना। तो अभी हम लोग थोड़ा नीचे चलते हैं और मुझे यहाँ पे ना क्या बोलते हैं फायर का पोर्शन चाहिए था, तो इधर आता हूँ और फिर से इधर आऊँगा एक मिनट में। तो गाइस मैं अभी घर पे वापस आ चुका हूँ और मेरे दिमाग में एक, अरे भाई क्या हो रहा है, अंधेरा और लोड भी नहीं हो रहा है रेंडर चेंज डिस्टेंस, तो उसको छोड़ते हैं। और अभी हम वापस घर पे आ चुका हूँ क्योंकि मेरे दिमाग में एक ठो मस्त सा प्लान बना है। भाई तिल लोग का ही कमी था, इन लोग का ही कमी था भाई। ठीक है इसको छोड़ते हैं और अभी हम अंदर जाता हूँ और जल्दी से सोने चलते हैं, नहीं तो वो दरवाज़ा तोड़ के भी आ सकता है हार्ड में। तो बस वो दरवाज़ा तोड़ के अंदर घुसने का कोशिश ना करे। और मेरा दिमाग का सिंपल सा प्लान है कि हम अभी यहाँ पे से गोल्ड का चीज़ लेके जाऊँगा और गोल्ड का इंगट लेके जाऊँगा और मैं वहाँ पे ट्रेडिंग करूँगा। तो मेरे पास गोल्ड का इंगट ही नहीं है। वाह, हाँ एक्चुअली मेरे पास था। ओके ओके एक ठो गोल्ड का इंगट ये रहा और नीचे तो सारा सामान सब है। तो शायद से एक ही गोल्ड का इंगट है मेरे पास, तो इसको अभी हमको जाना तो है। तो एक काम करूँगा ना हम, या ओके यहाँ से गोल्ड का आर्मर लेते हैं। आ, ये करने का बिल्कुल भी मैं प्लान नहीं था और मुझे जूते चाहिए थे। तो अभी हम लोग फिर से नेदर में जा रहे हैं, हम सारा सामान ले चुका हूँ और नेदर में जाके हम गोल्ड माइन करूँगा। वहाँ पे जो वो होता है ना पिगलिन, तो उन सबसे हम मतलब ट्रेड करूँगा और ट्रेड में हमको सोल स्पीड का चाहिए ये, और हमको चाहिए ब्लेज पाउडर और मैग्मा क्रीम। तो उन लोग से हम ये सब प्राप्त कर सकता हूँ। इसे हम ब्लेज रॉड को भी मार सकता हूँ, पर ब्लेज रॉड मतलब जो ब्लेज होते हैं ना वो इसमें मिलते हैं, क्या बोलते हैं, एक ठो उन लोग का बिल्डिंग होता है, मुझे नाम याद नहीं आ रहा, उसमें मिलते हैं और बाहर में ऐसे नहीं मिलते, वहाँ पे उन लोग का स्पॉनर होता है, तो वहाँ पे जाके हमको करना पड़ेगा। और हम गोल्ड, ओके तो हम अभी गोल्ड पहना हूँ और मैं एक ठो क्राफ्टिंग टेबल लेके आया हूँ। तो गोल्ड मुझे यहीं कहीं पे भी मिल जाएगा, तो मुझे उधर जाने का ज़रूरत ही नहीं है। तो यहीं पे हम लोग गोल्ड खोजते हैं और हम लोग को ट्रेड करना है। तो गोल्ड देखना हूँ हम आसपास कहीं होगा। तो ओके, वो ऊपर में गोल्ड हमको वहाँ दिख रहा है, तो ऊपर चलते हैं पहले और गोल्ड इकट्ठा करते हैं। तो ऊपर जाने के लिए यहाँ से सीढ़ी है और वो वाला आइलैंड पे है ना वो रहा। तो यहाँ से सारा रास्ता बनाया हूँ हम जाने का। तो सामने ऊपर हमको गोल्ड दिख रहा है, ऊपर कैसे जाए अभी हम लोग वो सोच रहा हूँ थोड़ा सा। तो ओके, तो ब्लॉक निकालते हैं और ये रहा हम लोग का गोल्ड। तो एकदम इसके ऊपर है, तो यहाँ से हम लोग ब्रिज बना के ऊपर चढ़ते हैं। ओके, तो भाई साहब का स्पीड है, बस टच करते ही चार पांच ब्लॉक गायब। देखो टच करते ही ब्लॉक सब गायब। और मैं यहाँ से गोल्ड ले लेता हूँ और गोल्ड है आसपास। मुझे ध्यान देना पड़ेगा कि यहाँ पे इसका हेल्थ भी बहुत तेज़ी से जाएगा। और मेरा गोल्ड नीचे गिरा है क्या एकदम से ही? ओके, तो वो रहा मेरा गोल्ड का ही नगेट और मैं गोल्ड का नगेट पे सीधे गिरा। तो मेरे पास सिर्फ सात आए हैं कि नौ से एक बनते हैं। एक तो वहाँ पे रहा, पर इसको छोड़ते हैं। चलो अभी हम चलते हैं, वहाँ पे भी गोल्ड हम देखा था, तो उन लोग से छुप के हम थोड़ा सा तोड़ लूँगा और मैं टांगे तोड़ाते तोड़ाते वहाँ पे पहुँचूँगा। भाई दो चार बार गिर चुका हूँ अभी नेदर में, तो वहाँ पहुँचते जल्दी से। तो मेरे ख्याल से ये वही बंदा है या फिर वो उधर में था, क्या बोलते हैं, इधर कहीं तो एक और गुफा है, ये रही क्या, इसमें था या कहीं ये, मतलब यहाँ कहीं पे तो तभी था, पर अभी शायद से डिस्पॉन हो चुके हैं। एक मिनट में यहाँ से गोल्ड लेके आता हूँ और हाथ में लेके रखता हूँ। तो के ये वो बंदा नहीं है जो ट्रेड करता है हम लोग के साथ, वो कोई और ही बंदा था। और सामने ऊपर बहुत सारा गोल्ड दिख रहा है, तो चुपके से जाके लेके आते हैं। और शायद से ये वो रास्ता है। ओके, तो यहाँ पे नहीं है। और ये रहा हम लोग का गोल्ड, तो वो वाला नहीं ना हम लोग के इधर नहीं, तो वो अगर हम इसके सामने तोड़ दूँ गोल्ड तो वो मेरा कीमा बना देगा। तो के बहुत सारा यहाँ पे गोल्ड है, जल्दी जल्दी तोड़ लेते हैं हम गोल्ड। तो सारा गोल्ड हम तोड़ लिया हूँ और सारा नगेट नीचे गिरा हुआ है, तो सारा नगेट के को उठाते हैं। तो मेरे पास 41 नगेट आ चुके हैं और इसका हमको अभी इंगट बनाना है। तो इंगट बनाने के लिए कुछ नहीं करना पड़ता है, बस इसको रखते हैं और इस पे जाके इसको पूरे में भर देते हैं। तो देखो चार ठो इंगट आ चुका है और एक्स्ट्रा।
पर वो वाला बंदा ही नहीं मिला हमको, कहाँ चला गया वो, डिस्पॉन हो जाता है शायद से। और मुझे बहुत सारा माइनिंग अभी करूँगा गोल्ड का, तो इसको भी लेते हैं। और इस सबसे एक्सपीरियंस मिलता है। अगर इसमें, अगर मैं अपना pickaxe में मेंडिंग लगा दूँ तो भी pickaxe हो जाएगा एकदम से ही, क्योंकि सबसे एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा मिलता है और ये खुद ब खुद रिपेयर भी होते रहेगा। देखो मैं पाँच लेवल भी मिल गया। तो ओके भाई, तू बार बार हमको लगता है कि वही वही बंदा है, तो मैं आसपास देखता हूँ। लो एंडरमैन मेरे पीछे पड़ गया। ओके ये एंडरमैन नहीं है, अरे ओके तो ये मागमा है। इन लोग से थोड़ा दूर भागने दो हमको। और मैं यहीं से, वाह भाई तभी से कोई नहीं आ रहा था। मैं एकदम, अरे मेरा health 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 health, हम मर जाऊंगा अभी लग रहा है ऐसा हमको। ओके नहीं नहीं, हमको खाना खाने दो, खाना खाने दो, खाना खाने दो। अब पीछे से आ गया ये। अरे गेम क्या कर रहा हूँ, निकलो यहाँ से भाई। ओके इन लोग से आप छोटे छोटे मुन्ने मुन्ने बालक निकलेंगे, जिसको हम एक एक शॉट में ख़त्म कर सकता हूँ। ओके ये रहा एक ठो। अरे भाई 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 गलती से लग गया तेरे। अब इसका पूरा खानदान हमको आके पीटेगा भाई। हम लोग इसको, हम इसको गलती से बस मार दिया था। अरे मर जाओ तुम। ओके किसी और ने देखा नहीं। और यहाँ पे ये सब बहुत ही स्पॉन होते रहते हैं। तो हमको मागमा क्रीम एक ही मिला भाई, क्या इतना बुरा किस्मत है मेरा। और यहाँ गोल्ड का इंगट थोड़ा बहुत और गिरा हुआ था। और भाई तू दूर से निशाने लगा रहे, देख मेरा वो एक बार में तू ख़त्म। मेरे सामने प्रो बनने का कोशिश कर रहा है। तो मेरे पास इक्कीस ठो और आ चुके हैं, इसको और दो ठो इंगट बनाते हैं। और मेरे पास एक ठो गोल्ड का स्वॉर्ड भी आ चुका है। तो इसे गोल्ड का स्वॉर्ड कुछ काम का, खास काम का होता नहीं है। ओके तो मुझे यहाँ से ऊपर जाना पड़ेगा और मैं इसे खोद खाद के तो जाने वाला हूँ नहीं, तो अब पार्कोर करते हुए चलेंगे।
तो यहाँ वैसे कुछ भी नहीं है फालतू में। अरे मैं गिरा, ओ भाई नीचे गिरूंगा, नीचे लावा है, सीधे बच गया हम, नहीं तो अभी थोड़ा सा और ये होता तो हम नीचे सीधे लावा में गिरता। ओके तो मैं अभी ब्रिज बना बना के जा रहा था और सामने देखो भाई मारने के लिए पूरा झुंड खड़ा है इन लोग का। तो थोड़ा पीछे आ रहा हूँ भाई, और वो घास अगर मार दिया तो दिक्कत हो सकते हैं, तो मैं थोड़ा सा पीछे आ जा रहा हूँ जल्दी से। <laughs> मैं तभी यहाँ से ब्रिज बनाना स्टार्ट किया था, तभी कोई नहीं था वहाँ पे। अभी देखो पूरा झुंड है, तो मैं यहाँ से मारना अभी स्टार्ट नहीं करूँगा इन लोग को भाई। बहुत मुश्किल है नेदर में थोड़ा गेम खेलना, क्योंकि हर जगह हर समय कोई ना कोई स्पॉन होते रहता है। और अरे ये क्या देख रहा हूँ हम, फिर से वही एक मॉन्स्टर पे दूसरा मॉन्स्टर बैठा हुआ। तो इसे हम, हम लोग भी उस पर बैठ सकते हैं सैडल लगा के। तो गाइस आज हम लोग ने अपना एक ठो नया मतलब जो बो है, इसका बो का थोड़ा बहुत मतलब एक ठो हम गॉड लेवल बो बना दिया है, और एक ठो हम लोग ने एकदम मस्त ओपी सा डायमंड pickaxe भी बना ली है। तो अगला वीडियो का मेरा टारगेट रहेगा कि मैं अपना जो ये आर्मर है इसको enchantment दूँ थोड़ा बहुत, और मेरे पास शायद से एक दो बुक भी है जिसमें उतना अच्छा तो नहीं है, पर कल हम मतलब अगला वीडियो में ट्राई करूँगा कि इसको थोड़ा सा अच्छा सा enchantment दे दूँ। और ये भाई ये क्या ग्लिच उलिच है क्या, मेरा घर में से पानी टपक रहा है या फिर ऐसा बाहर में हो रहा है? ओके तो ऐसे देखने में लग रहा है कि मेरा घर में से पानी निकल रहा है, पर असल में ऐसा पानी निकल नहीं रहा है। तो ये कोई ग्लिच है, छोड़ो इसको। तो हम मेरा कहाँ पे था, तो अगला वीडियो में हम लोग का मिशन रहेगा कि ये अपना जो आर्मर है इसको फुल्ली एन्चेंट कर ले, तब एकदम हम लोग नेदर में जाके रह सकते हैं। और एक तो हमको ब्लेज रॉड चाहिए, ब्लेज पाउडर चाहिए, तो इसके कारण हम लोग enchantment कर सके। और ये रहा हम लोग का डीओजी। तो भाई डीओजी ओके, तो नाम दिख रहा है उसका, तुम भी थोड़ा बाय बाय कर दो सबको। तो आज के लिए वीडियो के लिए इतना ही था, मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।